तो अगर आपने भी यूट्यूब के creator camp event के लिए रजिस्टर किया था जो कि छब्बीस सितंबर को मुंबई में होने वाला है, और इसके बाद जो है आपको सेकंड कंफर्मेशन मेल आई होगी जहां पे आपको आपकी सीट बुक करने को बोला गया होगा। अगर आपने जो है अपनी सीट को कंफर्म कर लिया है तो ऐसे में अब आपको फाइनल मेल आना शुरू हो जाएगा। मुझे यहाँ पे जो है आज फाइनल मेल आ गई है और जल्दी आपको भी जो है आपकी फाइनल मेल देखने को मिल जाएगी। अब देखिए ये मेल जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपके पास ये मेल नहीं आएगी तो ऐसे में आप जो है creator camp event के अंदर नहीं जा पाओगे। देखिए मेल के अंदर क्या है, सबसे पहले ऊपर लिखा है your final confirmation to creator camp. नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ लिखा है हे देवेंद्र कुमार, और उसके बाद लिखा है we are excited to host soon to at creator camp. अगर आप इसके नीचे देखोगे तो यहाँ पे लिखा है कि छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेईस को ये इवेंट होने वाला है। टाइमिंग दे रखी है ग्यारह बजे से लेकर छः बजे तक ये इवेंट चलेगा दिन में, और जो लोकेशन है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। आपको इस लोकेशन पे पहुँचना होगा अगर आपको ये मेल मिली है। इसके नीचे आपको देखने को कुछ इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको इस इवेंट की जगह पे ग्यारह बजे से पहले पहुँचना है। अगर आप जो है साढ़े बारह बजे के बाद यहाँ पे जाओगे तो ये लोग जो है आपको एंट्री करने नहीं देंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है जो सीटिंग है, मतलब बैठने की जो व्यवस्था है, जो लोग पहले जाएंगे उनको जो है आगे बैठने को मिलेगा या फिर कहीं पे भी वो बैठ सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप जो है कोई बड़े फेमस यूट्यूबर हो, आपकी ज़्यादा सब्सक्राइबर है तो आपको आगे बैठने को मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप पहले जाओगे तो पहले आप बैठ सकते हो। और यहाँ पे क्या चीज़ है कि अगर आप जो है टाइम से पहले भी चले आते हो, जैसे कि ग्यारह बजे की एंट्री है, अगर आप जो है दस बजे या साढ़े नौ बजे भी पहुँच जाओगे तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आप जो है आराम से अंदर बैठ सकते हो। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको यहाँ पे आपको एक फ़ोटो I D card, जो आपकी गवर्नमेंट की I D card होगी, जैसे कि आधार हो जाता है या फिर ड्राइविंग लाइसेंस है, इस तरीके के आपको I D card लेके जाना होगा ताकि ये लोग कंफर्म कर पाए कि जिसने फॉर्म भरा है और जो वहाँ पहुँचा है दोनों एक ही पर्सन है। इसलिए आपको जो है आपकी I D card ले जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और गवर्नमेंट I D card ले जाना, ठीक है, इधर उधर की I D मत ले जाना। इसके अलावा इन लोगों ने नीचे लिखा है कि ये जो लोकेशन है इवेंट वाली, इसे आप जो है किसी भी सोशल मीडिया पर शेयर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप शेयर करोगे तो ऐसे में वहाँ पर भीड़ लग जाएगी और उसे फिर मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा और ऐसे में इवेंट ख़राब हो सकता है। अब इसके नीचे देखिए इन लोगों ने लिखा है कि जिनको ये मेल नहीं मिला है और जिन लोगों ने यहाँ पर रजिस्टर नहीं किया है वो लोग जो है इस इवेंट के अंदर अलाउ नहीं है, तो ऐसे आप जो है इवेंट में ना पहुँचे। अब इसके नीचे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दे रखी है वो ये है कि यहाँ पे एक क्यू आर कोड दे रखा है। ये जो क्यू आर कोड है इसके अंदर आपका जो है इनवाइट इनविटेशन कोड है, ठीक है। तो जब आप जाओगे creator camp event में तो आपको जो है इस मेल आईडी को यहाँ पे आ, उनको शो करना पड़ेगा। तो वो लोग क्या करेंगे कि आपका ये जो क्यू आर कोड है उसे जो है स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद ही आपको यहाँ पे एंट्री मिलने वाली है। तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला तो ये कि आपको अपनी गवर्नमेंट आईडी ले जानी है, दूसरा आपको ये कंफर्मेशन मेल जो है स्क्रीनशॉट ले लेना है, या फिर आपको जो है वहीं पे इस आ, मेल को ओपन करके दिखा देना है। इसके अंदर जो क्यू आर कोड है उसे आपको स्कैन करवा लेना है, उसके बाद ही आप जो है अंदर एंट्री कर पाओगे। अच्छा, मैंने एक चीज़ और बोली थी आपको अगर याद होगा कि यहाँ पे मैंने बोला था कि अगर आप अठारह साल से कम के हो तो आप जो इस फॉर्म को मत भरो। तो यहाँ पे इन लोगों ने लिखा है कि अगर आप अठारह साल से कम के हो तो ऐसे में आपको एंट्री तभी मिलेगी जब आप आपके पेरेंट्स के साथ आए होगे। अगर आप जो है अठारह साल से कम के हो और आप जो है ऐसे पहुँच जाते हो तो ये लोग आपको तब तक एंट्री नहीं देंगे जब तक कि आपके पेरेंट्स आपके साथ में नहीं होंगे। तो गाइस अगर आपको ये फाइनल मेल मिल चुकी है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आप जो है जाने के लिए पूरी तरीके से एलिजिबल हो और creator camp में जाके आप जो है इस साल के creator camp event का मजा ले सकते हो। तो आपको जो है दो तीन दिन का वेट करना है। अगर आपको ये फाइनल मेल मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको जो है अगले साल का वेट करना है। और ये जो फाइनल मेल आपके पास आएगा जिसके अंदर आपको इन्विटेशन क्यू आर कोड देखने को मिलेगा, ये सिर्फ आपके लिए है, तो किसी को भी शेयर मत करना। I hope guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय टाटा।